अगर आपने अभी गर्म कपड़े नहीं निकाले हैं तो निकाल लीजिए। अगर आपको गर्म कपड़े खरीदने हैं तो देरी ना कीजिए। आपको बता दें कि उत्तर भारत में अगले तीन महीनों में कड़ाके की ठंड पड़ सकती है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि 11 से 15 बार पश्चिमी विक्षोभ आ सकता है। नवंबर माह में भी ठंड का असर बरकरार है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी ठंड और बढ़ सकती है, क्योंकि हवा पहाड़ों से मैदानों की ओर चल रही है। अगले तीन दिन तक इस दौरान बीच-बीच में आंशिक बादल और उत्तर पश्चिमी हवाएं चलने से रात्रि तापमान में गिरावट और सुबह के समय कहीं-कहीं हल्की धुंध भी संभावित है। अभी नवंबर माह में ठंड का असर बरकरार है। आने वाले समय में और भी सतर्क रहने की जरूरत है, क्योंकि मौसम विभाग ने अगले तीन महीने का पूर्वानुमान जारी किया है। इसके हिसाब से उत्तर भारत में इन तीन महीनों में न्यूनतम तापमान सामान्य से कम रहने की संभावना है। हालांकि माना जा रहा है कि अधिकतम तापमान सामान्य से बढ़ा ही रहेगा। हालांकि अभी तक हरियाणा का नारनौल सबसे ठंडा रहा है, जिसका सोमवार को पिछले साल के नवंबर से भी कम तापमान दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार दिसंबर से फरवरी 2021 तक अगले तीन महीने में कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड में अगले तीन माह में 11 से 15 बार पश्चिमी विक्षोभ आएगा। पश्चिमी विक्षोभ के समय बर्फबारी का दौर देखने को मिलेगा। इसका असर मैदानी भाग पर भी पड़ेगा। हिसार स्थित चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के कृषि मौसम विज्ञान विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर मदन खीचड़ ने बताया कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, ओडिशा समेत पूर्वोत्तर के राज्यों में न्यूनतम तापमान सामान्य से कम रहने की संभावना है। हालांकि दिन का अधिकतम तापमान सामान्य से डेढ़ डिग्री तक अधिक रहने की संभावना है। मैदानी इलाकों में राजस्थान में सबसे ज्यादा कड़ाके की ठंड पड़ने की संभावना है। आपको बता दें कि हिमाचल के शिमला में रात का पारा 10 डिग्री दर्ज किया गया। ऐसे में हरियाणा के नारनौल व हिसार शहर शिमला से करीब दो गुने ठंडे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.